नागौर जिले के नावा सिटी में हुए नमक कारोबारी के आपको बता दें कि एक हत्याकांड मामले में हर दिन अनेक क्लाइमेक्स सामने आ रहे हैं। पुलिस ने मामले में नावा एमएलए महेंद्र चौधरी के भाई मोती सिंह चौधरी सहित पाँच आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जिन्हें कोर्ट ने चार दिन के पुलिस रिमांड पर भेज दिया है। अभी भी केस में छह आरोपी फरार हैं। आपको बता दें कि नमक कारोबारी और भाजपा नेता जयपाल पुनिया का मर्डर बाहर से शूटर बुलाकर किया था। इस मर्डर की साजिश काफी पहले से रची गई थी। इधर मंगलवार देर रात सहमति बनने के बाद बुधवार को पोस्टमार्टम होना शुरू हुआ, लेकिन जब पोस्टमार्टम किया तो पता चला कि मृतक जयपाल के शरीर में गोलियाँ ही नहीं है। करीब तीन घंटे तक पोस्टमार्टम होता रहा और शरीर में गोली नहीं मिली तो शव प्राइवेट लैब भेज दिया गया। मौके पर एसीपी राममूर्ति जोशी भी पहुँचे। यहाँ पूरे शरीर का फिर से एक्सरे किया तो दो गोलियाँ दिखाई दी। इसमें एक गोली पैर में दिखाई दी तो दूसरी गोली शरीर के लेफ्ट हिस्से में दबी थी। इसके बाद शव को फिर से नावा हॉस्पिटल लाया गया। इसके बाद पोस्टमार्टम करने के बाद शव परिजनों को सौंपा और फिर पुनिया का अंतिम संस्कार किया गया। आपको बता दें कि पुलिस के अनुसार मर्डर से पहले मुख्य आरोपी मोती सिंह ने ग्यारह साथियों के साथ मिलकर कारोबारी जयपाल पुनिया की रेकी भी की। फायरिंग के बाद जब पुनिया को जयपुर रेफर किया तो भी मोती सिंह ने उसका पीछा किया था। वह जानना चाहता था कि जयपाल जिंदा है या मर गया।